आलू के चिप्स हो या फिर पापड़, आपने तो बहुत बार बनाकर खाए होंगे, लेकिन मैं आज एक अलग तरीके से aloo ke papad ki recipe लेकर आई हूँ। सिर्फ दो आलू से हम सौ से भी ज़्यादा पापड़ बनाकर तैयार कर सकते हैं। इसकी क्रिस्पीनेस आप सुन सकते हैं कितना ज़्यादा ये क्रंची है, एकदम कुरकुरा सा हमारा पापड़ बना है। और लुक वाइज आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा ट्रांसपेरेंट है। ये देखिए उंगली रख रही हूँ ना, एकदम क्लियर दिख रहा है, ये इतना ज़्यादा ट्रांसपेरेंट है। बिना कोई झंझट के ये हम आलू के पापड़ बनाकर तैयार करेंगे और पूरे एक साल से भी ज़्यादा आप इस पापड़ को स्टोर करके रख सकते हैं। और ये जो पापड़ है ना, खास बात ये है कि बिना धूप के हम इसे बनाएंगे और सिर्फ एक दिन में ये पापड़ सूख कर तैयार हो जाते हैं। लुक वाइज आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा ये बढ़िया पापड़ एकदम वाइट कलर के बनकर तैयार हुए हैं। ये पापड़ इतने हल्के हैं ना कि एक फूंक मारेंगे ना तो उड़ जाएगा। ये इतने ज़्यादा सॉफ्ट और हल्के पापड़ बनकर तैयार हुए हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, देर किस बात की, इस मज़ेदार से आलू के पापड़ को बना लेते हैं। तो आलू के पापड़ बनाने के लिए ना इस तरीके से हमें नया वाला आलू लेना है। इस तरीके से इसका स्किन जो है ना एकदम पतला होना चाहिए। आप देख सकते हैं कौन सा मैं आलू ली हूँ। और इन आलूओं को हम छील लेते हैं। छीलने के लिए ना हमें बहुत ही अच्छे से इसे छीलना है। थोड़ा सा भी अगर छिलका रह जाएगा ना तो हमारे जो पापड़ हैं वो काले दिखने लगेंगे। तो इस बात का आपको ध्यान देना है। जहाँ भी थोड़े बहुत दाग हैं अच्छी तरीके से इसे छील कर हटा देना है और तुरंत ही इसे हमें पानी में डाल देना है। तो दोनों आलू को मैंने छील कर पानी में डाल दिया है ताकि आलू जो है ना काले ना पड़े और इसका जो स्टार्च है ना वो भी निकल जाए। तो आलू को मैंने कम से कम पाँच मिनट के लिए पानी में ही छोड़ दिया था। अब आलू के छोटे-छोटे टुकड़े कर लेने हैं। सिर्फ दो आलू से हम सौ से भी ज़्यादा पापड़ बनाकर तैयार करेंगे फ्रेंड्स, और वो भी बिना किसी झंझट के। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, एंड तक देखिएगा, क्योंकि बहुत सारे टिप्स एंड ट्रिक मैं आपको बताने वाली हूँ। तो इधर देखिए छोटे-छोटे टुकड़े में मैंने आलू को कट कर लिया है। अब इसे तीन से चार बार हमें अच्छी तरीके से मसल मसल कर धोना है ताकि इसका सारा स्टार्च निकल जाए। और पानी आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा क्लियर दिख रहा है, इसका मतलब है हमने आलू को अच्छी तरीके से धो लिया है। तो तुरंत ही इसे ग्राइंडिंग जार में डालेंगे और थोड़ा सा पानी डालकर इसका पतला पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। दो बार में मैंने इसे पीसा है, आप एक ही बार में पीस सकते हैं। तो अच्छी तरीके से ये पीस गया है, इसे एक बड़े बाउल में हम निकाल लेते हैं। बाकी बचे आलू को भी हम पीस कर तैयार कर लेते हैं। तो इस तरीके से क्या होता है ना कि फटाफट से हमारे आलू के पापड़ बनकर तैयार हो जाते हैं। थोड़ा सा हम पानी डालेंगे और इसे एकदम बारीक पीस लेना है। सारा पेस्ट हम निकाल लेते हैं एक बड़े बाउल में और आप देख सकते हैं एक बाउल जितना ये पेस्ट बनकर तैयार हुआ है। जार में थोड़ा बहुत आलू लगा है ना, उसे भी हम थोड़ा सा पानी डालकर निकाल लेंगे और एकदम स्मूथ पेस्ट हमारा बनकर तैयार हो गया है। तो एक बड़ी सी मैंने यहाँ पे कढ़ाई लिया है और इस तरीके से एक छन्नी ले लेना है, कोई सी भी आप छन्नी ले सकते हैं। उसमें हम ये पेस्ट डालेंगे और स्पून वगैरह से इस तरीके से मैश करते हुए ना अच्छी तरीके से इसे छान लेना है। इससे क्या होता है ना कि जो भी आलू के थोड़े बहुत चंक्स हैं वो निकल जाएंगे। और अच्छी तरीके से अगर आपको लगे कि ये बढ़िया से नहीं पिसा है ना तो एक बार और हमें ग्राइंडिंग जार में इसे डालकर थोड़ा सा पानी डालकर पीस लेना है। तो बाकी बचे पेस्ट को भी इसी तरीके से हमें छान लेना है।
बहुत ही बढ़िया ये पापड़ बनकर तैयार होते हैं फ्रेंड्स, बिना कोई झंझट के और मिनटों में बनकर तैयार हो जाते हैं। सिर्फ एक दिन में ये पापड़ बने हैं। तो वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिएगा, मैं बार बार इसीलिए कह रही हूँ, अगर आप स्किप कर देंगे ना तो कुछ भी आपको समझ में नहीं आएगा। अगर आपको ये रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आए, यूज़फुल लगे तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलेगा। तो इस तरीके से थोड़ा सा हम डिप कर देंगे कढ़ाई में ये छन्नी को, तभी भी ये अच्छे से छन जाता है। बहुत ही बढ़िया से छन कर तैयार हो गया ये देखिए, और कुछ भी हमारा वेस्ट भी नहीं हुआ। तो बढ़िया सा ये पेस्ट बनकर आलू का तैयार हो गया है। तो अच्छी तरीके से एक बार इसे मिक्स कर लेते हैं। लगभग एक बाउल जितना ये पेस्ट बना था तो उससे नाप कर हमें ढाई बाउल जितना पानी डालना है। इस बात का आपको ध्यान देना है, यही मेजरमेंट रखिएगा तो एकदम परफेक्ट हमारे ये आलू के पापड़ बनकर तैयार होंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने दो बाउल पानी डाला है और आधा बाउल पीसते टाइम मैंने यूज़ किया था, तो हो गए ना ढाई बाउल। तो उस हिसाब से आपको पानी लेना है। इस तरीके से अब मैंने गैस पे रख दिया है कढ़ाई को। गैस का फ्लेम जो है ना लो टू मीडियम पे रखना है, हाई पे बिल्कुल भी नहीं करना है और इसे हमें लगातार चलाते रहना है। थोड़ी देर में देखेंगे ना कि ये जो पेस्ट है बहुत ही बढ़िया से गाढ़ा हो गया है, धीरे धीरे ये गाढ़ा होने लगेगा। इसको पकाने में ना 12 से 15 मिनट लग जाते हैं। बहुत ही झटपट ये आलू के पापड़ बन जाते हैं। आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा ये ट्रांसपेरेंट है और इस तरीके से इसे लगातार चलाते रहेंगे ना तो बिल्कुल भी ये नीचे से लगेगा नहीं। और आप देख सकते हैं कितना बढ़िया से ये गाढ़ा हो गया है। इसे चेक कैसे करना है कि आलू का पापड़ हमारा एकदम बनाने के लिए तैयार है, अभी मैं आपको बताऊंगी। तो एक छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। तो आप देख सकते हैं इसमें बबल्स आ गया है और इस तरीके से ये जो स्पैचुला है ना इसके ऊपर एक लाइन ड्रॉ करेंगे। ये देखिए एकदम गैपिंग आ गई है, इसका मतलब है ये हमारा मिक्सचर बहुत ही बढ़िया से पक गया है। अब मैं एक प्लेट में कुछ ड्रॉप इस तरीके से गिराऊंगी और आप देख सकते हैं ये अपनी जगह से इधर उधर बिखर नहीं रहा है। इसका मतलब है कि ये एकदम परफेक्ट आलू के पापड़ बनाने के लिए तैयार है। तो अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे, जैसे कि चिली फ्लेक्स डाल देते हैं, ज़ीरा डाल देते हैं, आधी छोटी चम्मच जितना है। आप अपने हिसाब से कोई से भी मसाले डाल सकते हैं और स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। अब ध्यान देने वाली ये बात है ना कि व्रत में अगर बना रहे हैं ना तो सेंधा नमक डालें और नमक की मात्रा बहुत ही कम डालना है, क्योंकि अभी आपको लग रहा होगा कि पेस्ट ज़्यादा है तो थोड़ा नमक हम ज़्यादा डाल दें, लेकिन नहीं, थोड़ा सा ही नमक डालना है। सूखने के बाद ना नमकीन नमकीन सा लगने लगेगा, इस बात का आपको ध्यान देना है। तो नमक हमें बैलेंस करके ही डालना है। आप इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी डाल सकते हैं, तो जो भी आपको मसाले पसंद है वो डाल दें।
तो यहाँ पे ये देखिए मैं गैस को ऑफ कर दे रही हूँ, एकदम बढ़िया से मैंने इसे मिक्स कर लिया है और एक मिनट के लिए लगातार चलाते रही हूँ ताकि मसाले का जो फ्लेवर है ना बढ़िया से ये आलू के पापड़ में आ जाए। तो एक इस तरीके का स्पून लेना है और इससे ना ऊपर नीचे हमें करते रहना है ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। मैंने पंखे की हवा के नीचे इसे रख दिया है और ये जब थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा ना, यानी कि छूने लायक हो जाएगा, तब हम इसके पापड़ बनाना शुरू करेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक पन्नी लिया है, पापड़ फैलाने वाली ये पन्नी है। तो इसके ऊपर हम थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे ताकि पापड़ हमारे चिपके ना। वैसे आप कोई सी भी पन्नी वगैरह ले सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि पापड़ वाली ही पन्नी आप लें। तो इस तरीके से थोड़ी-थोड़ी दूरी पे हम पापड़ वाला मिक्सचर डालेंगे और एक-एक चम्मच इतना डालेंगे और इस तरीके से इसे फैलाते जाएंगे। अगर आप एक जगह डाल रहे हैं ना तभी भी ये पापड़ अपने आप ही शेप ले लेंगे और छोटे बड़े जैसे आपको पसंद है उस तरीके से आप आलू के पापड़ बना सकते हैं। तो सारे पापड़ को मैंने फैला दिए हैं और सिर्फ दो आलू से देखिए कितने ढेर सारे पापड़ हमारे बनकर तैयार हुए हैं। सिर्फ एक से डेढ़ दिन लगे हैं हमारे पापड़ सूख कर तैयार हो गए हैं। जैसे मैंने रात के टाइम में पापड़ बनाया था और सुबह देखा ना तो एकदम बढ़िया से ये सूख कर तैयार हो गए हैं। पंखे की हवा के नीचे ही मैंने इसे रख दिया था और आप देख सकते हैं कितना बढ़िया हमारा पापड़ देखने में लग रहा है। जैसे जैसे सूखेगा ना एकदम हल्का होता चला जाएगा और बिल्कुल भी आपको उलटने पलटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और आप देख सकते हैं पूरी रात के लिए मैंने पंखे की हवा के नीचे से छोड़ दिया था और बढ़िया से ये सूख गया है। कुछ ना इस तरीके से चिपक गए हैं तो देखिए कितनी आसानी से ये निकल जा रहा है। इसी तरीके से जो थोड़े बहुत पापड़ चिपक गए ना उसे हमें निकाल लेना है। बहुत ही हल्के हाथों से आप निकालेंगे ना तो अपने आप ही ये पन्नी को छोड़ देगा। तो आप देख सकते हैं सारे पापड़ सूख कर तैयार हो गए हैं और लुक वाइज कितने ज़्यादा ट्रांसपेरेंट लग रहे हैं, एकदम उंगलियां दिख रही हैं। देखिए पापड़ मैं हाथों के ऊपर रख रही हूँ ना तो पूरी उंगलियां एकदम क्लियर दिख रही हैं। तो इस तरीके से बिना धूप के भी आप पापड़ बना सकते हैं। कोई ज़रूरी नहीं है कि अगर धूप है तभी पापड़ बनेंगे और आप खा पाएंगे, बिना धूप के भी आप पापड़ बना सकते हैं। इस तरीके से देखिए कितने ट्रांसपेरेंट हल्के पापड़ बने हैं कि एक फूंक मारेंगे ना तो उड़ जाएंगे ये पापड़, इतने ज़्यादा हल्के हैं ये पापड़। तो चलिए देर किस बात की, इसे फ्राई भी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने तेल को अच्छी तरीके से गरम कर लिया है। तेल को अच्छी तरीके से हाई फ्लेम पे गरम कर लेना है, उसके बाद हमें मीडियम पे कर देना है और एक एक करके हम तेल में पापड़ डालेंगे और इस तरीके से चिमटा जो होता है ना उसी की हेल्प से तुरंत ही उलट पलट लेंगे और तुरंत ही इसे निकाल लेंगे। लुक वाइज आप देख सकते हैं कितने बढ़िया एकदम सफ़ेद सफ़ेद कलर के आलू के पापड़ बने हैं। तो इस बात का आपको ध्यान देना है, नहीं तो आपको पापड़ जो है ना जल सकते हैं। अगर ऑयल में डाल के थोड़ी देर एक्स्ट्रा आप छोड़ देंगे ना तो ये एकदम लाल पड़ जाएंगे। तो इस तरीके से देखिए तेल में मैंने तुरंत डाला है और इसे तुरंत ही निकाल लिया है उलट पलट के। तो आप देख सकते हैं सारे पापड़ को मैंने इसी तरीके से फ्राई कर लिया है और लुक वाइज कितने ज़्यादा बढ़िया ये पापड़ दिख रहे हैं, एकदम सफ़ेद दिख रहे हैं।
बिल्कुल भी इसका कलर चेंज नहीं हुआ है कहीं से। और फ्राई करने का तरीका इसी तरीके से रखिएगा, नहीं तो आपके पापड़ थोड़ा जल भी सकते हैं। और कितना ज़्यादा क्रिस्पी है, मैं आपको तोड़ कर भी दिखा रही हूँ। ये देखिए कितने कुरकुरे हमारे पापड़ बनकर तैयार हो गए हैं। पूरे सालों साल इस पापड़ को आप स्टोर करके रख सकते हैं और जब भी आपका मन करे बनाइए, खाइए और अपनी फैमिली के साथ इंजॉय कीजिए। नवरात्रि आ रही है, उसमें आप इस पापड़ को खाइए, बहुत ही ज़्यादा एनर्जी मिलेगी और पसंद आएगी। इस पापड़ को रखने के लिए आप किसी भी एयर टाइट कंटेनर का यूज़ कर सकते हैं। उसमें आप इस पापड़ को रखिए और सूखे हाथ से निकालिएगा पापड़ को, तब आपके पापड़ कभी भी ख़राब नहीं होंगे। तो फिर मिलते हैं ऐसी यूनिक, मज़ेदार और हेल्दी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.